हालो फ्रेंट्स, वेलकम इन गरी मार्शास किचन, सावन का महीना है और सावन के महीने में लहरिया और घेवर दोनों की ही दिबान रहती है जाजस्तान की ट्रेडिशनल फेस्टिवल में घेवर की खास इंपोर्टेंस रहती है तो क्यों ना उसी ट्रैडिशनल अंदाज में उसी स्वात के साथ घर पर ही रहकर घेवर बनाया जाए तो आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम घेवर का बैटर त्यार करेंगे उसके लिए हम यहां लेंगे एक कप मैदा, हाफ कप दूद, वन फोर्ट कप घी और पांच से चे आईस क्यूब इसमें हम तीन स्टैप में घेवर बनाएंगे तो अलग-अलग स्टैप में आपको मैं बताती जाओंगी कि हम कितना और क्या समान ले रहे हैं सबसे पहले परात में जिसमें हम आटा लगाते हैं उसमें वन फोर्ट कप घी डालेंगे और पांच से चे आईस क्यूब डालेंगे और दोनों को अच्छे से फेटेंगे इसको लगातर एक ही डालेक्शन में फेटना है जब तक कि इसकी क्रीमी टेक्स्चर रेडी ना हो क्योंकि हाथ से फेटने से बैटर एक ही कंसिस्टेंसी का बनेगा और इसमें किसी भी तरह के कोई लंस नहीं आएंगे हमें 5-6 मिनट हो गए हैं इसको फेटते हुए अब इसमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में हम मैदा डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके दूद डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से फेटते रहेंगे यहाँ पे हमें मैदा और दूद को एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है ताकि बैटर में लंस ना आए जितना जादा और अच्छी तरीके से हम बैटर को फेटेंगे बैटर उतना ही स्मूध बनेगा दूद और मैदा को अच्छी तरीके से हमने mix कर लिया है अब एक कब बिल्कुल chilled water लेंगे और उसको धीरे धीरे उसे तरीके से जिस तरीके से हमने दूद डाला था पानी डाल कर mix करते रहेंगे वैसे भी राजस्तान अपनी ट्रैडिशनल चीजों के लिए worldwide famous है यहाँ पर जो भी आता है उसकी डिमान घेवर की जरूर होती है मैं भी जैपूर राजस्तान की ही हूँ तो मुझे मालूम है घेवर का क्रेज यहीं नहीं बाहर भी बहुत है लोग अपने रिलेटिव को कहकर यहां से घेवर मंगबाते हैं तो आप इस आसान तरीके से घर बैटे ही घेवर बनाकर राजस्तान की ट्रेडिशनल स्वीट डिश घेवर का आनल ले सकते हैं यहां पे आप देख सकते हैं बैटर को हमें न ज्यादा पतला रखना है नहीं जाड़ा रखना है इस कंसिस्टेंसी का ही बैटर हमारा बनना चाहिए अब इस बैटर में हम एक चमच बेशन डाल देंगे बेशन डालने से घेवर का टेक्स्चर जालिदार आएगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा वापस से इसको लगबग 2 मिनट तक और फेट लेंगे और इसके बाद इसको एक बाउल में निकाल लेंगे यहाँ पे आप इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजे इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है इसमें हम अब आदा निमू का रस डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से 2 मिनट तक डिसकर से मिक्स कर लेंगे निमू डालने से घेवर हमारा जालिदार तो बनेगा ही साथ में क्रिस्पी भी बनेगा अब बैटर हमारा रेडी हो गया है अब एक छोटी साइस का गेवर बनाने के लिए करीब 18 से 20 टेबल स्पून बैटर को अलग से हम एक बाउन में निकाल लेंगे ताकि आसानी से गेवर बना सके घेवर को रेडी करने से पहले चाशनी बना लेते हैं इसके लिए एक बगोनी में एक कप पानी डाल देंगे और करीब एक कप से थोड़ी सी कम चीनी डाल देंगे और इनको लो फ्लेम पर लगाता चलाते रहेंगे चाशनी ज्यादा गाड़ी नहीं बनानी है हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी ही बनानी है 5-6 मिनिट हमारे कम्प्लीट हो गये हैं अब इसमें हम स्वात के अनुसार थोड़ी सी इलाइची पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी केसर की पत्या भी डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसी स्टेज पर हम गैस को आफ कर देंगे अब दूसरी तरफ एक छोटी पगोनी को गैस पर रख देंगे और इसमें करीब आदा पगोनी घी डाल देंगे और उसको गरम होने देंगे गी हमारा गरम हो गया है गैस की फ्लेम हमको गेवर बनाते समय हाई पर ही रखनी है अब एक बाउल में जो हमने 18 से 20 चमच बैटा निखाला था अब इसको धीरे धीरे एक एक चमच बिलकुल बगोनी के सेंटर में रुक रुक कर डालते रहेंगे यहां हमने बैटर को एक साथ नहीं डालना है रुक रुक कर ही डालना है क्योंकि यदि हम एक साथ बैटर डालेंगे तो वो उफन सकता है यहां पर मैंने छोटी पगोनी का यूस किया है क्योंकि मैं छोटे गेवर बना रही हूँ यदि आप बड़ी साइस का गेवर बनाते हैं तो आप बड़ी भगुनी का यूज कर सकते हैं या कड़ाई का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं और एक बात आपको ध्यान रखना है जो भी बरतन आप काम में ले रहे हैं उसमें आदे से जादा घी या तेल नहीं होना चाहिए यदि आप आदे से जादा घी या तेल का यूज करते हैं तो वो उफन के बाहर आ सकता है इसलिए तेल या घी की क्वांटिटी बरतन के अनुसार ही लें यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं बिलकुल सेंटर में एक ही जगय बैटर डाल रही हूँ उससे गेवर की बीच में जो छेद होता है वो एकदम accurate बनेगा और उसमें किसी भी चम्मत से या चाकू से आप बीच में से उसकी शेप बना दें ताकि गेवर की बीच में जगय बन जाए हो सकता है जब आप पहली बार गेवर बनाए तो घबराट के कारण आपका गेवर परफेक्ट नहीं बने ले 14-20 चम्मत बैटर हमें बगोनी में डालना पड़ेगा और यदि थोड़ा पतला बनाना है तो उसी साफ से कम बैटर भी आप ले सकते हैं और बीच में जो हमें चम्मत से शेप बनानी है वो बीच बीच में हम बनाते रहेंगे अब आप देख सकते हैं गेवर हमारा साइड स सिख चुका है यदि आपका गेवर साइड में से नई सिखा हो तो चम्मत से उसे किनारे से घी में अलके अलके हातों से दबाते रहें ताकि वो अच्छी तरीके से शिख जाए यहां पर लगातर गैस की फ्लेम हमें हाई ही ही रखनी है और यदि घी हमारा गेवर बनाते बन निकाल लेंगे और इसका सारा घी निकलने देंगे और घेवर का जो भी घी निकलना है वो अभी इसी समय निकल जाएगा यदि आपने इसे बिना घी निकाले रख दिया तो घी इसमें पैर जाएगा और खाते समय घी का टेस्ट आएगा जो कि अच्छा नहीं लगेगा इसलि लाकी की गेवर भी बना लेंगे हम यहाँ पर मावे का गेवर बना रहे हैं तो उसके le मावे की त्यारी कर लेते ह। एक कड़ाइ को हमने गैस पर रख दिया है और तूद में उबाल देंगे यहाँ पर दूद में उबाला गया है अब हम चमचे से हर एक-एक मिनट में इसको चलाते रहेंगे लो फ्लेम पर दूद को लगातार हमें चलाते रहना है मावा बनाना बहुत ही आसान है बस इसको बनाने में थोड़ा टाइम लगता है यहाँ पर मैं दो चमच दूद की मलाई डाल रही हूं जो की ऑप्शनल है मलाई आनने से मावा और ज्यादा तेस्टी बनेगा दूद को लगातार चलाते रहें नए तो दूद पैंदे से चिपक सकता है अगर दूद पैंदे से लग जाता है तो मावे का टेस्ट बिगड़ सकता है और हमारा सारा कंसंटेशन अभी मावे पर ही रहना चाहिए और इसके कि नारे खुरसते हुए नीचे से खुरसते हुए चलाते रहना है अब इसका स्वाद बढाने के लिए इसमें इलाइची पाउडर और एक चम्मच चीनि डाल देंगे और साती साथ दूद में भीगवी केसर भी इसमें डाल देंगे आदा लीटर दूद और दो चमच मलाई में करीब 1.500 ग्राम मावा बनेगा जिससे हम लगबक 3 गेवर बना सकते हैं और दूद को उटाने में और दूद का मावा बनाने में हमें करीब 15-20 मिनट लगी है जिसमें हमने गैस की फ्लेम को लोपर ही रखा हुआ था अब इसको हम होने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे यहां पर हमने गेवर को तीन प्रोसेस में बनाया है पहली प्रोसेस में गेवर का बैटर त्यार कर लिया था जिससे हमने गेवर बनाये थे आप गेवर को घी या तेल दोनों में से किसी में भी बना सकते हैं लेकिन देशीगी म हमने बनाया गया गेवर बोट ही टेस्टी होता हैं wasn't the Milan के लिए हमने एक तार के चाशनी बनाई थी जिसे बंणने में हमें करीब 7 से आज मिनरट लगी थे की जिसमें आदा लीटर दूदश्य मिलाई से हमने लगबग 150 ग्राम मावा बनाया था अब हमारी तीनों चीजे रैडी है अब इसी तरीके से हम बाकी के गेवर भी बना लेंगे जो क्वांटिटी हमने यहाँ पर ली थी उसमें 5 गेवर बनके रैडी हुए है अब जो हमने एक तार की चाशनी बनाई थी जो भी रैडी है केसर डालने से इसके रंग में भी चेंज आ गया है अब हम एक गेवर लेंगे और उसमें धीदे-धीदे चाशनी डालेंगे चाशनी अच्छी तरीके से 4 तरफ डालनी है जिससे मीथा अच्छी तरीके से गेवर में पैर जाए और यहाँ पर हम गेवर को एक जलेदर प्लेट पे रख लेंगे और उसके नीचे कोई प्लेट लगा लेंगे ताकि जब हम चाशनी डालेंगे तो एक्स्ट्रा चाशनी प्लेट में आ जाए द्यान रहे हमारी चाशनी पतली नहीं होनी चीए नहीं तो घेवर नरम पड़ जाएगा सूखे गेवर को आप 10-15 दिन तक रख सकते हैं जब भी आप एक खाने का मन करें उसी समय तुरंत में चाशनी बना के इसे रेडी कर सकते हैं चाशनी में पाए हुए गेवर भी टेस्टी लगते हैं और पटापट से भी बन जाते हैं और यदि आप special मलाईदार गेवर बनाना चाते हैं तो उसके लिए हमने जो मावा रेडी किया था उसका यहाँ पर यूज करेंगे और धीरे-धीरे चाशनी में पाए हुए गेवर के उपर उसको लगा देंगे गेवर के उपर हमने मावा लगा दिया है अब इसको पिस्ता और बदाम से हम गार्णिश कर लेंगे जिससे इसकी लुकिंग में भी और टेस्ट में भी काफी डिफ्रेंस आ जाएगा यहाँ पर हमने चाशनी में पाए हुए गेवर और मलाईदार गेवर दोनों ही आसान तरीके से बना लिये हैं जब भी आपकी घर पर कोई गैस्ट आए या स्पेशल ओकेजन हो तो आप घर पर ही ये बजार जैसा गेवर बनाकर सबको सर्प्राइज कर सकते हैं यकीन मानिए इन गेवर को देखकर और टेस्ट में कोई नहीं कहेगा कि आपने घर पर बनाए हैं मलाईदार गेवर की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों में शेयर करें थैंक यू सो मुच जैजिनीं